Hey everyone, welcome to Unstoppable. I hope you are doing well. जैसा कि आपने देखा होगा कि अभी पिछले कुछ टाइमों में बहुत सारे अपडेट आए हैं और बहुत सारे बदलाव हुए हैं। हर एक अपडेट्स के ऊपर, हर एक बदलाव के ऊपर हम बातचीत करेंगे, खास करके उन तमाम पॉइंट्स के ऊपर बातचीत करेंगे जिसको आयोग ने अभी चेंज कर दिया है, ठीक है ना। और आयोग ने फाइनली ये मेंशन कर दिया है कि क्या-क्या नई चीजें इस बार चेंज होने वाली है। प्रीवियस वीडियो में भी मैंने आप लोगों को बोला हुआ था कि कुछ बेसिक्स चेंज होने वाले हैं और फाइनली इस बार वो चेंजेस हो गए हैं। सब्जेक्ट में जो बदलाव हुए हैं, सिलेबस में जो बदलाव हुए हैं और इसके ऊपर जो रिकमेंडेशंस दिए गए हैं उसके ऊपर बातचीत करेंगे। साथ ही पीएचडी के साथ साथ नेट जेआरएफ वाला क्या सीन चल रहा है, इसमें क्या क्या बदलाव किए गए हैं, इसके ऊपर बातचीत करेंगे। तो बहुत सारी चीजें हैं जिसके ऊपर हम बातचीत करने वाले हैं, तो आइए शुरू करते हैं। देखो गाइस, और ये ऑफिशियल है, ये किसी तरीके का कोई भी सोर्सेज वगैरह नहीं, ये ऑफिशियल है। एम जगदीश कुमार सर ने अपने ट्विटर हैंडल पे एक बात कही है कि इस बार का जो NOTIFICATION है जो जून 2024 में आने वाला है, इसमें कुछ बेसिक्स चेंजेस किए जा रहे हैं और उस चेंजेस के बाद ही आपका NOTIFICATION रिलीज होने वाला है। NOTIFICATION कभी भी किसी वक्त आ सकता है और मैंने आपको पहले ही बोला हुआ था कि मार्च के एंड में या अप्रैल के फर्स्ट वीक में आपको देखने को मिलेगा और आप देख ही रहे हो कि अब NOTIFICATION कभी भी आ सकता है। चेंजेस क्या-क्या हो रहे हैं वो जरा एक बार ध्यान रखना और जो मैं बता रहा हूं उसको जरा सुनो। सिलेबस में चेंजेस हो रहे हैं, तीन पैटर्न को इसमें इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। एक तो आपका जो नेट जेआरएफ के लिए पेपर वन था वो उसमें कुछ बदलाव किए जा रहे हैं, साथ में रिसर्च मेथोलॉजी वाले टॉपिक को इसमें एड ऑन किया जा रहा है और सेकेंड पेपर जो है उसमें भी बदलाव किए जा रहे हैं। देखो कौन तीन, तीन इसमें चेंजेस हो रहे हैं, ठीक है ना, लेकिन किस लेवल पे कौन से चेंज हो रहे हैं ये इसके ऊपर अभी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। ये NOTIFICATION और जैसे ही आएगा तभी पता चलेगा, ठीक है ना, अभी थोड़ा सा और वक्त देना पड़ेगा आपको। इसके अलावा पीएचडी, अब अगर आप नेट क्वालिफाई करते हो तो आप पीएचडी के लिए एलिजिबल हो जाओगे, बहुत सारे वेटेज मिलने वाले हैं और साथ में आप असिस्टेंट प्रोफेसर भी बन जाओगे, इसके लिए भी आयोग ने मेंशन कर दिया है। यानी कि अब से जो एग्जाम होने वाला है जून 2024 से, ये आपके लिए बहुत बेहतरीन होने वाला है और सच में ये एक कैरियर की तरह हो जाएगा, क्योंकि नेट एंड जेआरएफ को अभी तक कैरियर के रूप में बच्चे नहीं देख पा रहे थे, क्योंकि नेट क्रैक करने के बाद भी आपको बहुत सारी चीजें नहीं मिल पा रही थी। लेकिन फाइनली इस बार से आयोग ने लागू कर दिया है कि अगर आप नेट क्रैक करते हो तो उसके बाद आप असिस्टेंट प्रोफेसर भी बन सकते हो, <coughs> माफ करना गाइज, और साथ में ही जेआरएफ अगर क्रैक करते हो तो आप एलिजिबल हो जाओगे पीएचडी के लिए भी और असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी। तो बहुत सारे इसमें चेंजेस किए गए हैं। इसके अलावा और क्या-क्या चीजें आपको कर लेनी चाहिए, देखो कुछ खास डॉक्यूमेंट्स है जो आपको ऑलरेडी मैंने पहले बोल रखा है, वो सारी चीजें आप कर लेना। नॉन क्रीमी लेयर में अगर आप आते हो तो वो आप एक बार उसको कर लेना, वो सर्टिफिकेट बनवा लेना। साथ ही अगर आप बीपीएल में आते हो, बिलो पॉवर्टी लाइन में आते हो, तो उसका सर्टिफिकेट अगर नहीं है तो वो वाली भी सर्टिफिकेट बनवा लेना, क्योंकि आपको पता है कि पीएचडी करने के लिए आपको वेरियस वेरियस यूनिवर्सिटीज में जा करके अलग अलग फॉर्म फिल करने पड़ते थे और उसका एग्जाम देना पड़ता था, देन उसके बाद आपका सिलेक्शन होता था, उसके बाद आपका लिस्ट बनता था, फिर आप जाते थे। लेकिन आयोग ने इस बार उस एग्जाम से आपको छुटकारा दे दिया है और कहा है कि सिर्फ एक एग्जाम होगा नेट जेआरएफ का, और उसी एग्जाम को क्रैक करने के बाद आपको सारी सुविधाएं मिलेंगी। उसके बाद जो बहुत सारे बच्चों के अंदर ये डाउट है कि हमने 2023 में एग्जाम दिया था, वो हम पास है या 22 में पास है, हमारा नेट हो चुका है, जेआरएफ हो चुका है, तो अभी जो संशोधन हुआ है उसके लिए हम एलिजिबल हैं या नहीं है। तो देखो गाइस, आयोग ने साफ साफ कह दिया है कि एकेडमिक ईयर जो है 2024 और 25 इसके लिए वैलिड होगा, यानी कि ऑनवर्ड 2024 जून से चालू हो जाएगा, उससे पहले के लिए कुछ भी नहीं होने वाला है। तो अगर आपने पहले कर रखा है तो आपको कोई लाभ नहीं मिलने वाला है। हाँ, असिस्टेंट प्रोफेसर वगैरह के लिए तो आप ऑलरेडी पहले भी एलिजिबल थे, आज भी हो, लेकिन पीएचडी के लिए उस समय भी कुछ ज्यादा प्रोसेस नहीं था उसके लिए और आज भी नहीं है, ठीक है। लेकिन अब जून वाला एग्जामिनेशन अगर आप क्रैक डाउन करते हो तो फिर आपको बहुत सारी सुविधाएं मिल जाएगी जो कि आयोग ने मेंशन कर रखा है, ठीक है। तो देखो, हर एक अपडेट पे हम लगातार बने हुए हैं, जैसे ही आएगा और इसमें बहुत सारे जो भी पैटर्न वगैरह में चेंजेस आएंगे उस पर सबसे फास्ट सबसे तेज आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और साथ एक और बात मैं बता दूं आपको, Unstoppable IAS Academy पे पंद्रह अप्रैल से पंद्रह अप्रैल से आप लोगों के लिए नया बैच आ रहा है पेपर वन के लिए, और उससे बहुत सारे नए टॉपिक को एड ऑन किया गया है, नए सब्जेक्ट को उसमें एड ऑन किया गया है। और यूं कहा जाए तो जितने भी नए पैटर्न चेंजेस होने वाले हैं, जहां जहां पॉसिबिलिटीज है वहां पे हमने चेंजेस करके उन तमाम चीजों के ऊपर लेक्चर चल रहा है। हाई क्वालिटी का आपको वीडियोस मिल जाएगा, हाई क्वालिटी का पीडीएफ मिल जाएगा, हाई क्वालिटी की एमसीक्यू मिल जाएंगी। तो बहुत सारी चीजें आपको मिलने वाली हैं इस लेक्चर में, और ये शुरू हो रहा है आपका पंद्रह तारीख से, ठीक है। तो जितना जल्द हो सके ज्वाइन कर लेना गाइस, जितना जल्द हो सके आप ज्वाइन कर लेना इस क्लास को, मैसेज कर लेना आप मुझे इंस्टा पे, या आप मेरे को मेल कर लेना डायरेक्ट, वहां पे मैं आपको रिप्लाई वगैरह दे दूंगा क्या है नहीं। तो ये एक छोटा सा वीडियो था, आई होप कि आपको पसंद आया हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, रिव्यू एंड शेयर करना मत भूलना। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके अलावा आपको ये चेंजेस कैसे लगे और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप जो ये चेंजेस देख रहे हो, आयोग के द्वारा जो तीन कैटेगरी लाया गया है, ये चेंजेस देख करके आपको कैसा लग रहा है और कितना आप पॉजिटिव फील कर रहे हो या कितना निगेटिव फील कर रहे हो, और आपके अकॉर्डिंग ये अच्छा है या नहीं है, इसके बारे में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद गाइस।